प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले देखने के।
हेलो गाइस, मैं हूं एंड्रॉयड प्रीव्यू टू। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा etmoney में फुल kyc किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले मैं एप्लीकेशंस को ओपन कर लिया हूं। ऊपर की तरफ में लेफ्ट साइड में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा या आपके प्रोफाइल का, उसके ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ देखिए आपको इन्वेस्टमेंट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसके राइट साइड में सेटअप नाउ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी पैन नंबर को डालनी होगी, जो भी आपकी पैन नंबर है यहाँ पे आप डाल दीजिए। तो चलिए मैं भी अपनी पैन नंबर को डाल देता हूँ। ये हमारी पैन नंबर है और मैंने यहाँ पर डाल लिया है। अब कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रही है, नीचे में आपको पैन नंबर डालने के बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देनी है। अब देखिए कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी आपके सामने और यहाँ पे आपका जो I am इस तरीके से दिखाई देगा। यदि आप इंडिया में रहते हैं तो आपको फर्स्ट वाले के ऊपर क्लिक करनी है और नहीं रहते हैं तो सेकंड वाले के ऊपर क्लिक करनी है। मैं इंडिया में ही रहता हूँ इसलिए पहले वाले के ऊपर क्लिक किया हूँ। तो ऊपर में आपके नाम दिखाई देगी। अब आपको कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देनी है। देखिए यहाँ पे जो है इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने आपका नाम दिखाई देगा और यहाँ आपको अपनी अकाउंट नंबर को फिल करनी होगी। जो भी आपकी अकाउंट नंबर है यहाँ पे आपको जो है फिल कर देनी है। तो चलिए मैं भी अपनी अकाउंट नंबर को जो है यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ये रही हमारी अकाउंट नंबर जो कि मैं फिल कर रहा हूँ। और इसके बाद जो है नीचे में आपको फिर से ऑप्शंस देखने को मिलेगी ये कंटिन्यू का। आपको कंटिन्यू के ऊपर यहाँ कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिल रही है, कंफर्म के ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब देखिए आप यहाँ पे आपको जो टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करनी होगी और इसके बाद जो है इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। आपका अकाउंट टाइप कौन सा है, सेविंग या फिर करंट, आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। तो हमारा सेविंग्स है, मैं सेविंग्स कर लिया हूँ, आपका करंट तो करंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको जो है I F S C code देनी होगी। नीचे की तरफ में आपको सही सही I F S C code देनी है, जो भी आपके बैंक अकाउंट का I F S C code है यहाँ पर दे देनी है। तो चलिए मैं भी अपनी बैंक अकाउंट के I F S C code को दे देता हूँ। ये रही हमारी बैंक की I F S C code और देखेंगे यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, फिर से इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए और आपके सामने इस तरीके से आपका बैंक दिखाई देगा। कंफर्म बैंक डिटेल कंफर्म के ऊपर फिर से आपको क्लिक करनी है और फिर से आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगी। आपके बैंक में यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए एक रुपये डाले जा रहे हैं, जो कि आपको थोड़ी देर वेट करनी होगी। इसके बाद आपका यदि बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाता है तो ठीक है, और यदि बैंक अकाउंट वेरीफाई नहीं होगा तो फिर से करना होगा। तो चलिए मैं थोड़ी देर बाद यहाँ पे जो है इसे पॉज करके ओपन किया हूँ। अब देखता हूँ कि मैं यहाँ पे अकाउंट वेरीफाई होने में कितना टाइम लगती है। यहाँ देखेंगे अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाई, sorry we could not verify your bank account. तो यहाँ पे एक रुपया डिपॉजिट करने के बाद भी अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाई। तो इसके लिए कैंसिल चेक, अकाउंट स्टेटमेंट या पासबुक तीनों में से कुछ देनी होगी। तो चलिए मैं जो है यहाँ पे अपनी स्टेटमेंट का स्क्रीनशॉट देने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे मैं जो है अकाउंट स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। आप लोग भी इसी तरीके से कर सकते हैं, लेकिन आपको जो मैं बता रहा हूँ क्या करनी है, अकाउंट स्टेटमेंट के ऊपर सबसे पहले मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ हमारा बैंक अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाया है और यहाँ पे इस तरीके से आप लोग जो है कैंसिल चेक, अकाउंट स्टेटमेंट या फिर पासबुक, तीनों में से किसी एक चीज़ की फ़ोटो खींच करके आप लोग जो है यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। मैं बैंक यहाँ पे अकाउंट स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक करता हूँ और देखेंगे इस तरीके से ऑप्शंस दिखाई देगी। यहाँ से अपनी गैलरी के ऊपर क्लिक करके आप गैलरी से अपलोड कर सकते हैं और या तो कैमरे से फ़ोटो खींच के भी आप लोग जो अपलोड कर सकते हैं। ओके गाइज, यहाँ पे देखेंगे मैंने जो यहाँ पे अपलोड किया, यहाँ पे जो मैं कैंसिल चेक के यहाँ पे दे सकते हैं या फिर अकाउंट स्टेटमेंट दे सकते हैं या फिर पासबुक दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे मैंने जो यहाँ पे किया स्क्रीनशॉट, लेकिन यहाँ पे फिर भी वेरीफाई नहीं हो पाया। तो अब मैं बताता हूँ इसके लिए कैंसिल चेक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कैंसिल चेक आप लोग दे सकते हैं। तो चलिए मैं कैंसिल चेक के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से जो है कैंसिल चेक को देता हूँ। यहाँ पे मैंने फिर से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पे जो अकाउंट का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रही है। अब मैं यहाँ पे अपनी जो डेट ऑफ बर्थ को डाल देता हूँ। यदि अकाउंट वेरीफाई नहीं होगी तो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रही है, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। यदि अकाउंट वेरीफाई नहीं होगी तो लास्ट में आपसे कहा जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ किस तरीके से। यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल को सिलेक्ट करेंगे, आप अपनी जेंडर को सिलेक्ट करेंगे और आप मैरिड है या फिर अनमैरिड, नीचे की तरफ में आपको ये सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे देखेंगे जेंडर में आपको मेल फीमेल अदर करनी है, मैरिड में मैरिटल स्टेटस में मैरिड अनमैरिड अदर करनी है, जो भी आपकी कर देनी है। यहाँ पे मदर्स नेम देनी है, फादर्स नेम देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपनी जो है मदर्स नेम दे देता हूँ, जो भी है आप लोग भी इसी तरीके से दे सकते हैं। और देखिए यहाँ पे अब कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल रही है। यहाँ पे फादर्स नेम देने के बाद यहाँ पे इसके ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। और देखिए यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो गई है। यहाँ आपको अपनी मोबाइल नंबर को फिल कर देनी है, जो भी आपकी मोबाइल नंबर है कंफर्म करनी है, ओटीपी फिल करनी है। अब यहाँ पे आपको सिग्नेचर करनी होगी, या तो आप सिग्नेचर कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर सिग्नेचर का फ़ोटो खींच करके अपलोड कर सकते हैं। तो मैं सिग्नेचर करूँगा, इसलिए मैं सिग्नेचर के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे मैं इस तरीके से सिग्नेचर कर देता हूँ। अब देखेंगे इस तरीके से कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। कंफर्म कंटिन्यू का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगी। ये कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिए। आप चाहे तो यहाँ पे जो है अपना सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। इस तरीके से जो आपका ऑप्शन देखने को मिलेगी, आपके एड्रेस, आपके पिन कोड, नाम, सारा कुछ यहाँ पे दिखाई देगा। कंफर्म के ऊपर क्लिक कर लीजिए और देखिए यहाँ पे पर्सनल डिटेल का ऑप्शन देखने को मिलेगी। यहाँ से आपको जो है स्टूडेंट सेलेक्ट करनी है और यहाँ से कम से कम मैंने अपने इनकम रखा है। आप चाहे तो हाउस वाइफ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अपनी कंट्री को सिलेक्ट करनी है, जो भी आपकी कंट्री है यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए मैं भी अपनी कंट्री को जो यहाँ पे इंडिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपका यदि कोई और कंट्री है तो आप उस कंट्री को अपना सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे इंडिया खोजने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं सही से पहले खोज लेता हूँ।
और यहाँ रही इंडिया, मैं इंडिया के ऊपर क्लिक कर लिया। आप लोग देख लीजिए मैंने क्या क्या क्या। अब यहाँ पे कौन से सिटी में आपका जन्म हुआ है, यहाँ पे आपको वो टाइप करनी है। सबसे पहले मैंने ऑक्यूपेशन चुना, इसके बाद अपनी इनकम दिया, इसके बाद कंट्री और इसके बाद यहाँ पे सिटी। तो देखिए सिटी और यहाँ पे अपनी कंट्री और ये हमारा एनुअल इनकम, सालाना कितना कमाता हूँ, और ये मेरा प्रोफेशन, स्टूडेंट, हाउस वाइफ जो भी है यहाँ पे इस तरीके से आपको दे देनी है अपना। और इसके बाद देखिए आपके सामने जो फिर से नीचे में कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिलेगी, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे नॉमिनीज इन्फॉर्मेशन देने के लिए कहा जाएगा। यहाँ पे नॉमिनी इन्फॉर्मेशन में उनका पूरा नाम दीजिए जो भी है, यहाँ पे मैं उनका नाम दे देता हूँ। और नीचे की तरफ में आपको जो है डेट ऑफ बर्थ दे देनी है उनका, जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आपको देनी है। रिलेशनशिप सेलेक्ट करनी है कि आपका वो कौन लगती है, माता है, पिता है, जो भी। अब कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिलेगा डेट ऑफ बर्थ देने के बाद, और यहाँ पे मैंने मदर सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए कंफर्म के कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा बैंक अकाउंट जो है वेरीफाई करने की जरूरत है। हमारा बैंक अकाउंट अभी वेरीफाई नहीं हो पाया था, जिस तरीके से मैंने आपको बोला था कि अकाउंट को फिर से जो है वेरीफाई करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से जो कैंसिल चेक यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं, तो अपलोड कैंसिल चेक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप लोग कैंसिल चेक भी अपलोड कर सकते हैं। जो यहाँ पे जो है मैं बैंक स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक कर लिया हूँ और यहाँ से जो है इस तरीके से मैंने बैंक स्टेटमेंट का स्क्रीनशॉट यहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ। तो देखेंगे इस तरीके से स्क्रीनशॉट अपलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दे रही है। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करनी होगी, तो कंटिन्यू के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। ओके गाइज, यहाँ देखिए अब इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देखने को मिल रही है। अब देखिए I am not, यहाँ दोनों को आपको टिक कर देनी है, पहले वाले को और दूसरे वाले को। यदि आप मतलब जो है पॉलिटिकली में कुछ भी नहीं रहते तो कर देनी दोनों को टिक। और यहाँ पर टैक्स आप सिर्फ इंडिया में ही पे करते हैं, दोनों को सिलेक्ट कर देनी है। और यहाँ पे मैं जो है कोई पॉलिटिकली एक्सपोज नहीं हूँ, यानी कि मुझे जो पॉलिटिकल से कोई भी मतलब नहीं है, मैं कोई भी नहीं करता हूँ। टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे एक्सेप्ट करनी है और इसके बाद कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देनी है, ये दोनों को टिक करने के बाद। और देखिए इस तरीके से कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद जो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए आपका सारा कुछ दिखाई देगा, आपका नाम वगैरह सब, सिग्नेचर सब कुछ दिखाई देगा। यहाँ से चेक कर लीजिए एक बार, और सही सही है तो देख लीजिए। बैंक स्टेटमेंट मैंने स्क्रीनशॉट दिया है अपने बैंक स्टेटमेंट का, इसी तरीके से आप लोग भी देख लीजिए। और नीचे में आपको जो है एक कंफर्म का ऑप्शन फिर से देखने को मिलेगी, फिर से आपको जो है कंफर्म के ऊपर क्लिक करनी होगी। और देखिए यहाँ पे मैंने कंफर्म के ऊपर क्लिक किया और देखिए इस तरीके से वेरीफाई हो रही है। अब थोड़ी सी यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट इन्वेस्टिंग, देखिए इस तरीके से ऑप्शंस देखने को मिल रही है। अब देखिए थोड़ी सी मैं वेट कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके से एप्लीकेशंस दिखाई दे रही है, यू आर ऑल सेट यहाँ पे बोल रहा है, थोड़ी सी यहाँ पे जो वेट करनी होगी। चलिए मैं एप्लीकेशंस को अब वापस से ओपन करता हूँ, देखता हूँ एप्लीकेशंस का क्या हाल है। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशंस को ओपन करने के बाद जो इस तरीके से ऑप्शंस देखने को मिल रही है, your KYC under verification, यानी कि अभी KYC जो अंडर वेरिफिकेशन में चला गया है। तो यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट को अपलोड मैंने सारा कुछ को कर दिया है। वी नीड फ्यू डॉक्यूमेंट्स देख रहे हैं, फिर से डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है। तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। देख सकते हैं बैंक अकाउंट अभी भी जो यहाँ पे वेरीफाई नहीं हो पाया है। तो बैंक प्रूफ को वेरीफाई करने के लिए आपको चेक का फोटो या फिर बैंक अकाउंट का फोटो, ये सारा चीज़ देना ही होगा। जब तक आप लोग नहीं देंगे तब तक आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं होगा।
सिंपल से यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक कीजिए, आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगी। यहाँ पे फर्स्ट वाले के ऊपर क्लिक करनी है, provide proof for the same bank account के ऊपर क्लिक कीजिए। और यदि आपका दूसरा बैंक अकाउंट दूसरे बैंक अकाउंट के ऊपर आप लोग क्लिक कर सकते हैं। मैं पहले वाले अकाउंट के ऊपर क्लिक किया हूँ। अब यहाँ पे कैंसिल चेक या फिर पासबुक, दोनों में से किसी एक चीज़ की आपको फ़ोटो यहाँ पे देनी होगी। तो हमारे पास अभी कैंसिल चेक है, तो चलिए मैं कैंसिल चेक के ऊपर क्लिक करूँगा। आपके पास पासबुक है तो पासबुक दे सकते हैं। मैंने पहली बार स्क्रीनशॉट यूज किया था इसलिए नहीं हो पाया था। अब मैं जो है फ़ोटो लूँगा। यहाँ पर टेक फोटो के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे गोट इट के ऊपर क्लिक कीजिए और इस तरीके से अपनी कैंसिल चेक का जो एक फ़ोटो खींच लेनी है। आपको अपनी चेक के ऊपर कैंसिल लिख देनी है और इस तरीके से जो कैंसिल लिखने के बाद जो है आपको जो है कैंसिल्ड लिख देनी है और उसके बाद इस तरीके से फ़ोटो खींच करके आपको जो है अपलोड कर देनी है। इसके बाद जो है आपका अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से जो एक फ़ोटो को क्लिक कर लेता हूँ। ये हमारी फ़ोटो क्लिक हो चुकी है और यहाँ पे जो है अब देखिए ओके का एक ऑप्शन देखने को मिलेगी। इस ओके के ऊपर क्लिक कर लीजिए और इसके बाद जो है यहाँ पे आपका अकाउंट जो है वेरीफाई हो जाएगा। तो हमारा अकाउंट जो वेरीफाई होने वाला है, यहाँ पे सेव के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ और देखिए इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये हमारी रही चेक और यहाँ पे जो है ये सेव का ऑप्शन। अब देखिए इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दे रही है, सबमिट का ऑप्शन देखने को मिलेगी। सबमिट के ऊपर क्लिक कर लीजिए और देखिए अब यहाँ पे जो है सबमिट हो रही है। अब यहाँ पे थोड़ी सी आपको वेट करनी होगी और इसके बाद आपकी पूरी सबमिटिंग हो जाएगी। तो चलिए मैं भी वेट कर लेता हूँ। देखिए your document successfully submitted, we check your document and notify. तो यहाँ पे हमारा डॉक्यूमेंट जो चेक किया जाएगा वेरीफाई करने के बाद और इसके बाद हमारा अकाउंट जो है यहाँ पे KYC कंप्लीट हो जाएगी। ओके गाइस, चलिए मैं एप्लीकेशंस को जो है बाद में ओपन किया हूँ। एक दिन हो गए एप्लीकेशंस को और मैं जो यहाँ पे एक दो दिन बाद एप्लीकेशंस को ओपन किया हूँ। अब मैं दिखाता हूँ हमारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई हुआ या नहीं और आपका भी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दे रही है। हमारा तो डॉक्यूमेंट यहाँ पे वेरीफाई हो गई है और ये लेकिन यहाँ पे जो कुछ चीज़ों का और करना ज़रूरी है। यहाँ पे देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। अब देखिए कहीं भी जो वो ऑप्शंस देखने को नहीं मिल रही है। सेटअप अकाउंट का आप लोग देख सकते हैं, इन्वेस्टमेंट अकाउंट के बगल में सेटअप अकाउंट का ऑप्शन पहले देखने को मिल रही थी, लेकिन अब देखने को नहीं मिल रही है। तो इसी तरीके से आप लोग भी इस एप्लीकेशन में KYC को कंप्लीट कर सकते हैं। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।